सरकार किसकी है? अई जिसने टैक्स दिया है, जो टैक्स देता है आज यदि मैं कहने को सब जानते हैं इसलिए कहना उसमें कोई बुराई नहीं है यह राश्टपती देश का हाईयस्ट पेड इमपलाई है तो टैक्स भी तो देता है हम टेक्स भी देते हैं पहुने तीन लाग रुपया महिना लेकिन वो कोई कहेगा कि आपको लेकिन जो मिलता है उसकी सब चर्शा करते हैं कि आपको तो पाच लाग मिलता है कि उसमें से हर महिने पहुने तीन लाग निकल जाता है बचा कितना और जितना बचा उससे अधिक तो हमारे अधिकारी हो उन सब को मिलता है कि जो टीचर्स बैठी हुए हैं ना टीचर्स उन सब को सबसे ज़्यादा है इसकी बात का उलेक किवल इसलिए कि ये जो टैक्स पेड है आखिर इनी से विकास होना है तो नुकसान किसका होगा नुकसान हमारा होगा अपना आपका होगा कहीं ने कहीं धायर दे करके कहीं ने कहीं आवेस में ये मैं राजनेति की बात नहीं करता हूँ सम्मधानिक पद पर हूँ लेकिन मेरा किसी राजनेतिक दल से सम्मेदानिक पद पाने के बाद लगाओ नहीं मेरे लिए हर चाहे वो कांग्रेस हो, बीजेपी हो, जेडीउ हो, समाजवादी हो, बीएसपी हो हर राजनेतिक दल के और मुझे कभी-कभी संदोस होता है कि शायद मेरे से जो दूसरे दलों के लोग हैं, वो ज्यादा आतमीता और प्यार करते हैं मैं इस बात का केवल उलेख इसलिए किया कि राजनेतिक दल आते हैं, विकास की बात करते हैं, सब कुछ करते हैं अपने उसमें उनका स्वार्थ भी होता है देश छेत्र का भी स्वार्थ है आपका भी स्वार्थ है देश का भी स्वार्थ है लेकिन कब से कम आप तो उस स्वार्थ से उपर उठे हैं आप उपर उठेगे सोच सबज करके आप गोट करते हैं और ठीक से जो साथ का हाइस्ट पेड पेड, हाइएस्ट पेड इंपलाई है तो वो टैक्स में तो देता है। हम टैक्स में देते हैS पोने थीन लाग रुपया महीना। लेकिन वो कोई कहेगा आपको लेकिन जो मिलता है उसकी सब चर्शा करते का आपको तो 5 लाग मिलता है त त ås में से हर महिने पहुरह 3 लाग निकल जाता है बचा कितना और जिदना बचा उससे अधिक तो हमारे अधिकारी ओ उदन सब 한데 मिलता है नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद